जित्ते आजकल दी यूथ मोटर सेंकल स्कूटर कारां जीपा नो तरजी दे रही है उथे ही सेंकल नो लोग पूल दे जा रहे हन पर सेंकल यात्रा नो याद कराण ली सुन्नी पत्त शुरू होई पजाब सेंकल यात्रा आज फाजल कप उज गई है अते ए सेंकल यात्रा नो तो 10 दिना अंदर पूरे पंजाव दी यातरा पूरी करके सुन्नी पतावेची समापद होएगी अजेहा कहना है सेंकल यातरा शुरू करन वाले 9 जवान दा उस है कहना है कि पर्दूर्शन मुक्त करन लिए सेंकल यातरा बहुत जरूरी है अते सेंकल नाल जिते आजमी दी सेथ फेट ते तंदरुस्त रेंदी है उते परदूशन ते भी काबू रेंदा है अते सेंकल चलान दे नाल नाल हथा पैरा वेचे तंदरुस्ती वी रेंदी है इसलिए चाहे सेंकल दस यार्दा होए ते या होए दो यार्दा उन्हा कहना है पूरे पंजाब दी यात्रा शिरफ नो तो दस दिना वेचे कार रहे हैं ते आज फाजिल का पुझ्जन ते अजाद हिंड पैडलर क्राब वलू उना दा स्वागत कीता गया अते इस मोके याद हिंड पैडलर क्लाब दे मेंबराने अते अगरवाल समा दे परदान संजे मार् एड़ोकेट फाजिल का बांसल जिना नू प्यार ना क्या यंदा है ने की कोज क्या इस सब को जानन लई साधे नाल बने रो अते साधी पूरी कवरेज वेखो नमस्का सर आप सेंकल यात्रा शुरू कर रहे हो जिसमें अपने नाम रखा है पंजाब सेंकल यात्रा सेंकल चलाओ प्रदूशन बगाओ यह आइडिया आपको कहां से आए सर यह आइडिया मेरे शहर से ही आया जहां मैं सोनीपत शहर हो तो वहां मतलब छोटी छोटी चीजों के लिए भी लोग जैसे गाड़ी से जाते हैं अपने ही सेक्टर में अपने ही गाहों में गाड़ी का प्रियोग आज से 20 साल पहले बहुत कम था लेकिन आज की जो जनरे इससे परदूशन इतना फैल रहा है कि जो कैंसर की बिमारियां है वो सबसे बड़ी मात्रा में हमारे बारत देश में हैं मैं आपकी ये बात से एग्री हुग गाड़ी मंगते बुलट मंगते लेकिन सो सैंस की तरक्की भी कह जा जाचता है नहीं उससे क्या है कि देखो संस साधन का मिश्यूज करना गलत है आप गाड़ी लो लेकिन आप 18 साल के जब हो जाओ ट्रेंडिंग लो लाइसेंस बनवाओ उसके बाद हर इंसान में इतनी सोच हो जाती है कि वो रोड पे अच्छे से ड्राइव करें राइड करें लेकिन जो बच्चे हैं उनमें इतनी को जब समझेगा माबाप हर बच्चे को ये बोलेगा कि 18 साल से पहले आपको साइकल ही चलानी है उसके बाद पहले ट्रेंडिंग करो फिर लैसेंस बनो तब आपको गाड़ी मिले जैसे अपनोंने बोर्ड पे लगाया लगा है सोनिपा से कुरक्षेतरा से पतेयाला से संग पतेयाला होते हुए फिर कुरक्षेतर स्वानिपाद हुआ कब से शुरू करीती सार नहीं है यह मैंने 11 तरिक को शुरू करीती सुबह पांस सड़ पांस के असपास और इसको कब समापत करने अभी तीन दिन और लगे तो इतने दिनों में आपने कितना सफर ताय करा है मेरा तो टूल मितलब यह आदा सॉबर हो गया अधाभी वदिन पूरा पंजाब करो ग獎 जीन दिन में हो जाएगा यह दस दिन के अत्रह दिन राज चल रहे है दिन में चुलता हुए डिन में चलता हुए तो इतनी समय में हो जाता सारा पंजाव कावर में तो ऐसे आप लोगो लेकिन ऐसा नहीं है पंजाब नशे में नहीं है अगर पंजाब नशे में उटा तो जो तरक्की है वो आज देखने को मिल रही है वो नहीं होती है लेकिन मैं यूथ को यह कहना चाहूँगा अगर कोई भी गाउं में शहर में नशा करता है तो वो नशा छोड़के समाध सेवा में लग जाए अपने गाउं में अपने शहर में परदूशन के खिलाब नशे के खिला सवस्ता के खिलाब अगर कुछ भी काम ना करें तो राष् कि मिले हैं सभी का मेरे को प्यार मिला है और इनका मैं शुक्रिया करना चाहूंगा जो अपना कीमति समय इन्होंने मेरे को जी आप सेंकल यात्रा शुरू कर रहे हो जिसमें आपने नाम रखा है पंजाब सेंकल यात्रा सेंकल चलाओ प्रदूशन बगाओ यह आडिया आप अपने ही सेक्टर में अपने ही गाओं में गाड़ी का प्रियोग आज से 20 साल पहले बहुत कम था लेकिन आज की जो जनरेशन है वो स्कूल जाने के लिए भी गाड़ी मंगती है बुलिट मंगती है और जो की इस से प्रदूशन इतना फैल रहा है कि जो कैंसर की बिमारिया अच्छी बात है लेकिन संसाधन का मिस्यूज करना गलत है आप गाड़ी लो लेकिन आप 18 साल के जब हो जाओ ट्रेंडिंग लो लाइसेंस बनवाओ उसके बाद हर इंसान में इतनी सोच वाजाती है कि वो रोड पे अच्छे से ड्राइव करें राइड करें लेकिन जो बच्चे हैं उनमें इतनी समझ नहीं होती कि हमको किस लाइन में चलना है हेलमेट लगा के चलना है इसलिए ये गलतिया कहां से हो रही है हम खुद कर रहे हैं मावाप इस चीज़ को जब समझेगा मावाप हर बच्चे को ये बोलेगा कि 18 साल से पह पटियाला से संगरूर से बठिंडा फाजिल का इसके बाद आपके कौन कौन से स्टेशन पेंडिंग रहे हैं मेरा ये आज पाजिनका से मैं अब और पहुंच आँगा अब और के बाद फिर बठिंडा संगरूर और पटियाला होते हुए फिर कुर एक्षेत्र सॉनी पत मेरा तोटल मतलब आदा साथ हो गया है आदा भी बाती है फूरा पज़ाभ कवर करोगई गया पूरा पंजब इस दिन में हो जाएका ये दस दिन की तहरा इसे तैक टो इसे अप लोगों को क्या मैसे देना चाहते है उजरतातर मैसे देना चाहते हुगा जैसे लोग एक दा लेकिन ऐसा नहीं है, पंजाब नशे में नहीं है, अगर पंजाब नशे में होता तो जो तरक्की है, आज देखने को मिल रही है, वो नहीं होती है, लेकिन मैं यूथ को ये कहना चाओंगा, अगर कोई भी गाउं में शहर में नशा करता है, तो वो नशा छोड़के समाद में लग जाए, अपने गाउं में, अपने शहर में, परदूशन के खिलाफ, नशे के खिलाफ, सवस्ता के खिलाफ, अगर कुछ भी काम ना करें, तो राष्ट सेवा में लगे, एक दिन हर कोई तरक्टी करें, तो आप जा फाजिल का पहुंचे हो, यहां आपको कौन-कौन से कौन से कलब की तरफ से आपको समन्द किया जा रहे हैं, यह सभी मेरे भाई मिले हैं, सभी का मेरे को प्यार मिला है, पाजिल काम है, और इनका मैं शुकरिया करना चाहूंगा, जो अपना कीमती समय इन्होंने मेरे को जीए. सर, जैसे इन्होंने बताया भी तस तिन में पूरा पंजाब कबल करना, आप इसको कैसा देखते हो जी, क्या मेसेज है? जो आज का बहुतिकवादी यूग है, मेटिरियलिस्टिक यूग है, आज लोग यह सोचते हैं कि समय निकालने नहीं जा सकता, क्योंकि समय बहुत बड़ी बात है समाज को देना, और इन्होंने तो बहुत बड़े दिन दे दिये समय दिया, और जो सैक्लिंग करनी आपने है इक बहुत बड़ा मैसेज है कि साइकल चलाना परदुशतिक खिलाफ अपने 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 एक संदेश देता है, कहीनों ने सेट चला ही अगरद साइकल फॉन के लिए मझ चलाएं साइकल शोग के लिए नहीं चलाएं बलकि इसके लिए भी चलाएं कि हम अपने काम छोटे मोटे काम है किसी से मिलना किसी से आगर पांच-चार किलोमेटर में जाना है तो साइकल को अपना है ताकि प्रदुष्षन जो पूरे विश्व की बहुत घंबीर समस्या है जो दिन बढ़ रही है उसके खिलाफ बहुत बड़ा इन्होंने भाईसावने सोनिपत से आके हमारे को भी काफी बाते इन्होंने शेर करी ख़िए करें गया दूसरी बात जो बात पंजाब की करें तो पंजाप के अंदर नशां कि सभिनोजमान नशा चरते पंजाब अगर बात करी जाए टो फरूट फल खाने म भी बहुत आगी है दूठ पीने में पंजाब के लोग सबसे आगे आते हैं तो पंजाब के अंदर नशा है ऐसी बात हम मानते हैं परनतु नशी के खिलाफ अगर हम लोग सब अपनी जिम्मेवारी को सोचें समझें कि हम नशे के खिलाफ मिलके संगर्श करें अकेला कोई भगत सिंख की इसोचogo नारे लगाने से बात नहीं बनने की तो पर तो प्रतों के अपनी युवायों को बीच में लेके जाना पड़ेगा उनकी सोच क्या है दूसरी बात हमें अपनी सोच बहुत बदलनी पड़ेगी हमें थोड़ा सा समाज के प्रती और देश के प्रति ठ इतना भी समय हो सके समाज के प॥रती जुबा को हम हमेशा कि तोडा सा अपने जुरू णाले तांकि हम मिलजुन के हरिक्स मस्यक से बुराई से लड़ पड़े हैं जैसे अपने बताया भी सेंखल यात्रा आपने करी यह कौन सा सेंखल है। और कब से इसी सेंकल पर आपकाम करते हैं? जैसे इन्हों ने बताया भी तस तिन में पूरा पंजाब कबर करना आप इसको कैसा देखते हो जी क्या मेसेज है? जो आज का बोतिक वादी यूग है, मेटिरियलिस्टिक यूग है, आज लोग ये सोचते हैं कि समय निकालने नहीं जा सकता, कि समय बहुत बड़ी बात है समाज को देना, और इन्होंनों तो बहुत बड़े दिन दे दिये समय दिया और जो सैकलिंग करनी अपने आप में एक बहुत बड़ा मैसिज है कि सैकल चलाना परदूष्ट के खलाफ अपने आप में एक संदेश देता है कि इन्होंने सैकल चलाई और दूसरी बात ही है कि सिर्फ साइकल फट के लिए मच चलाएं, साइकल शोंक के लिए नहीं चलाएं, बलकि इसके लिए भी चलाएं कि हम पांच चार किलोमेटर में जाना है तो साइकल को अपना है ताकि परदुशन जो एक पूरे विश्व की बहुत घंबीर समस्या है जो दिनों दिन बढ़ रही है उसके खिलाफ एक बहुत बड़ा है इनोंने भाई साव ने सोनिपत से आके हमारे को भी काफी बाते इनोंने शे से आगे आते हैं तो पंजाब के अंतर नशा है ऐसी बात हम मानते हैं परतुशा के खिलाफ अगर हम लोग सब अपनी जिम्मेवारी को सोचें समझें कि हम नशे के खिलाफ मिलके संगर्श करें अकेला को परशाषना को इस सरकार या कोई आदमी अकेला निकरेगा पूरे सम लोगों के भीड के साथ ही जीती जाथी लड़ाई कोई विए टो आज इनके डूसरी वाद शोच्च अघेली बात बीच में लेखे जाना पड़ेगा अनोकी शोच यह कया है समाज के प्रति, युगा को हम हमेशा कहते हैं कि समाज के प्रति थोड़ा सा अपना योगदा जरू डालें, ताकि हम मिल जल के हैरिक्स मस्चेक से बुराई से लड़ पड़ें। पंजांदी यात्रा कर दे हुए, अज फाजल का कुझे है, साधी तर तीनु पागलाएने, और असी वी सैकलिंग कर दे हैं, सनेहा देने हैं, पिछले दो साला तो लोगदान दे दरान ही, असी सारा कलब एक दुझे नू मिलिया, जुडिया, पावे को डर्वी सी, उस सेंद एक दोर सी, कि बमारियां दे नाल, लोग मर रहें, ता अपने आपनों स्वस्थ रखन दा त्रीका, और नाली एही सनेहा देना पूरे समाज नू, कि तुसी तंदरुस्तरों समाज तंदरुस्तर रहेगा, ता वद तो वद सैंकल चलाओ, और परदूशन नू कटाओ, जित अपनों भी असी साइकल दिया अगत पाईए, भी निके-निके काम, शेर दे लोकल काम, शामी सबजी लेन जाना है, या कर्यानना लेन जाना है, ता असी साइकल करते जाएए, वद तो वदे नालकी होएगा, एक साड़ी सेथ बड़ी वदिया रहेगी, साड़ा समाजिक जाना साइकल या यान्तरा कर दे उपेडल कर आप साइकल चलांना है, फारक तो ऐसे माइने में बताओं तो खुछ भी नहीं फरक तो है खुद के मनोवल में, अगर आपके पास सिंपल साइकल है, तो आप सिंपल साइकल पे वही साइकल कर सकता है, जसे हाब ही हमने 100-200, तो हमारे साथ जो सिंपल साइकल, हीरो साइकल जुसको हम बोलते हैं, चार-पान सिजार का साइकल आसता है, तो उस पर उन्होंने हमारे सब दो बंदे हैं, वो एससार है, मतलग ए 604 किलोमेटर जो राइड बोल लगा चुके हैं उस पर, खुद का मनोबल चाहिए, इन भाई क कोई फ़रक नहीं, इच्छा शक्ति और मनोबल में भारक है, तेंक यू जू, तेंक यू, तेंक यू, एबीया न्यूज चैनल देखने वाले सभी दश्कों से हम अपील करते हैं, कि एबीया न्यूज चैनल पर ऐसी लेटेस्ट ख़बर देखने के लिए हमारे चैनल को सब सब्सक्राइब करना ना भूले, जया हिंट, जया भारत